दोस्तों, जब भी कोरोना वायरस का वैक्सीन का बात होता है तो सबका इंटरेस्ट जग जाता है और ख़ास करके जो इन्वेस्टर्स है इंडियन स्टॉक मार्केट में, उन लोग का दोनों तरफ से इंटरेस्ट जगता है। एक कि आ, कौन वैक्सीन निकाला और जो भी वैक्सीन निकाला, जो फार्मा कंपनी ने निकाला, उसका स्टॉक का प्राइस कितना ऊपर भागा। तो इसी कन्फ्यूजन के अंदर ऑलरेडी बहुत सारा कन्फ्यूजन पैदा हो जाता है और कन्फ्यूजन में लोग फंस भी जाते हैं ऑलरेडी, जैसे कि फंसे हुए हैं ग्लेनमार्क फार्मा में, जैसे कि आप लोग को ऑलरेडी पता है, करेक्ट। तो आज हम लोग बात करेंगे एक्चुअली ग्लेनमार्क फार्मा में कांड क्या हो रहा है, एक्चुअली चीज़ क्या है, कंपनी का फंडामेंटल क्या है, उसका फिनेंशियल क्या है, सब एक एक करके डिस्कस करेंगे और उसका चार्ट पैटर्न में हम लोग बात करेंगे। और, और एक बार चीज़ मेरे को सजेशन आया हुआ था कि उसका जो अंडर वैल्यूड और ओवर वैल्यूड के ऊपर भी हम लोग बात करेंगे, जो कि आखिर, आखिर जो वीडियो में है, एंड ऑफ the video, हम लोग उसके ऊपर भी डिस्कशन करेंगे, सो that आप लोग फिनेंशियल फंडामेंटल और टेक्निकल के साथ साथ आपका प्राइस का भी एक बार आप लोग का कंपेयर कर सको और सो that आपका जो भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन है उसी हिसाब से आप लोग का सही से बैठ सके, ठीक है। तो सो that आपको अगर वीडियो देखना है तो आखिर तक वीडियो को देखना है, सो that आपको जो भी नॉलेज है प्रॉपर मिल सके। नमस्कार दोस्तों, Market Delight में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे ग्लेनमार्क फार्मा के ऊपर, ठीक है। ये ग्लोबल प्रेजेंस वाला कंपनी है, जैसे कि आप लोगों को ये सब चीज़ पता है, इसमें मैं कुछ बोलने वाला हूँ नहीं। सब आ जाते हैं हम लोग इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन के ऊपर। एक मिड कैप कंपनी है और टॉप मिड कैप कंपनी भी है। आप लोग बोल सकते हो कि टॉप निफ्टी फिफ्टी का जो fifty mid Nifty fifty mid cap जो कंपनी है उसी के बीच में इसका नाम है, करेक्ट। और इसका जो आर ओ सी है आप, आपको दिखेगा 14.78। अगर आप ये पीयर्स के साथ आप कंपेयर करोगे लास्ट पाँच साल का ऑन एन एवरेज, तो यहाँ पे आप लोग को सबसे पहले तो औरबिंदो फार्मा का दिख जाएगा 23%, जो कि हम लोग ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं। उसके बाद आ जाएगा सेकंड में कार्डिला हेल्थ केयर, इसका भी वीडियो बन चुका है ऑलरेडी, देख, दे, आप लोग देख चुके होंगे उम्मीद करता हूँ। और टोरेंट फार्मा का वीडियो बना नहीं है, Torrent Pharma is on the third number, correct. Then आपका नंबर आ जाता है ग्लेनमार्क फार्मा का, ठीक है। तो ग्लेनमार्क फार्मा का उसी हिसाब से जब अगर नंबर आता है तो आप लोग देखोगे तो पी इसका उसी हिसाब से भी कम भी है। तो मतलब अगर उसी हिसाब से आप प्लान करोगे औरबिंदो फार्मा के साथ तो 16 आ रहा है, और उसके हिसाब से अगर आर ओ सी का बात करोगे तो इसका जो पी है थोड़ा सा ओवर वैल्यूड दिखेगा आज comparison to Aurobindo pharma, correct. और यहाँ पे अगर आप लोग फिर से कंपेयर करोगे बाकी सब में, जैसे कि इसका ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री तो हो गया, 19 के साथ अगर करोगे तो Cadila health care is also over valued as of now, ठीक है ना। तो इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो औरबिंदो फार्मा थोड़ा सा लो पी में ट्रेड कर रहा है, जो कि ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं। आप लोग को अगर डिटेल वीडियो चाहिए तो वहाँ पे देख सकते हो, करेक्ट। और यहाँ पे फिर से हम लोग आ जाते हैं फिनेंशियल पे, और डेट है इसका चार हज़ार चार सौ छियासी करोड़, बहुत ज़्यादा डेट है। और लेकिन हम लोग का जो थ्रेशोल्ड है वन, उससे नीचे है, मैं ये चीज़ मैं मान रहा हूँ, तो थोड़ा सा सेफ आप मान सकते हो, ठीक है ना। अगर डेट के हिसाब से देखोगे तो You can rate seven out of ten, correct. और प्लेस परसेंटेज यहाँ पे जीरो है, कोई दिक्कत की बात नहीं, इसका कोई डिस्कशन का बात हो, हो नहीं सकता इसमें। प्रोमोटर होल्डिंग थोड़ा सा दिक्कत की बात है, forty six point six two percent है, जो कि फिफ्टी परसेंट हम लोग का थ्रेशोल्ड है, करेक्ट। तो this is not for a long term investment. यहाँ पे तो थोड़ा बहुत यहाँ पे पता चल जा रहा है। और यहाँ पे हम लोग आर ओ ई देख नहीं सकते बिकॉज ऑफ डी डेट्स, क्योंकि डेट बहुत ज़्यादा है तो हम लोग आर ओ ई इसमें देख नहीं सकते, बिकॉज डेट दिखा के भी आर ओ ई बढ़ा, बढ़ा जा सकता है, करेक्ट। उसके बाद तीन साल का अगर कैश फ्लो अगर देखा जाए तो पॉजिटिव पे आप लोग को दिख जाएगा, और पाँच साल का अगर कैश फ्लो देखा जाए तो वो भी आपको पॉजिटिव में दिख जाएगा, ठीक है। तो हम लोग प्रॉफिट लॉस पे चलते हैं। प्रॉफिट लॉस कंपनी प्रॉफिट कर रहा है कि नहीं देखते हैं, अगर कर रहा है तो कैसा कर रहा है प्रॉफिट। तो कंसिस्टेंटली ग्रोइंग प्रॉफिट आपको दिखने के लिए नहीं मिलेगा, सस्टेनेबल भी नहीं है, ठीक है ना। कभी 500 करोड़ को हो जाता है, कभी 210 करोड़ हो जाता है, फिर 700, फिर 1100 डायरेक्ट, फिर 800, फिर 900, फिर 700, मतलब कंसिस्टेंटली नहीं है इसका प्रॉफिट, ठीक है। लेकिन ये चीज़ है कि कैश फ्लो का जो है, कैश फ्लो का सेगमेंट में ये थोड़ा सा सही है, करेक्ट। और यहाँ पे इन्वेस्टर में अगर आप लोग जाओगे तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि एफ आई अपना जो भी है पैसा यहाँ से काट रहे हैं, पैसा यहाँ से निकाल रहे हैं, करेक्ट। अगर मैं दोनों क्वार्टर की बात करूँ तो दिसंबर से यहाँ तक मार्च तक आपका दो परसेंट ऑलरेडी निकाल चुके हैं। तो आप लोग को, आप लोग समझदार हो, आप लोगों को पता है कि क्या करना चाहिए, इसमें कैसा इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, करेक्ट। तो ये हो गया हम लोग का फंडामेंटल और फिनेंशियल भी हम लोग बात किए प्रॉफिट लॉस के स्टेटमेंट के ऊपर। चलते हैं सीधा हम लोग टेक्निकल के ऊपर। टेक्निकल क्या बोल रहा है, वन डे के वन डे चार्ट के ऊपर अच्छा खासा कंसोलिडेशन हुआ है, और जितना ज़्यादा अच्छा कंसोलिडेशन उतना अच्छा ब्रेकआउट। लेकिन ब्रेकआउट किस तरफ होगा, वो अपर की तरफ होगा या लोअर की तरफ होगा, वो आगे हम लोग इसका जो भी हायर टाइम फ्रेम है उसके ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हायर टाइम फ्रेम अगर मैं वन वीक का टाइम फ्रेम में आता हूँ तो वो, वो पहले वन डे का था, अभी वन वीक में आ, आ गया हूँ मैं। तो यहाँ पे देखोगे कि आप ये एक नेगेटिव ट्रेंड दिखा रहा है, और यहाँ पे अच्छा खासा इंटेंसिटी के साथ जो बढ़ा था वो ब्रेक हो गया है, वो इंटेंसिटी अभी टूट के थोड़ा सा घटा भी है। तो एक बुल, ये एक बियरिश साइन है और ये नीचे खींच सकता है स्टॉक को। अगर नीचे आएगा तो आप लोग 398 का लेवल और एक बार मतलब शॉर्ट टर्म में आप 398 लेवल का लेवल एक बार आप लोग देख सकते हो, मतलब आप लोग बिलो फोर, फोर हंड्रेड ये जा सकता है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, राइट। फिर हम लोग वन मंथ के चार्ट में चलेंगे तो सेम सिचुएशन यहाँ पे है। यहाँ पे जो क्रॉस करके यहाँ पे चढ़ने के लिए कोशिश किया था वो इसका जो इंटेंसिटी है, इसका मूवमेंट है, इससे टूट चुका है और नीचे आने के लिए बहुत ज़ोर से कोशिश कर रहा है, ठीक है ना। तो आ, मैं शायद मैं वीडियो आ, इसको 27 तारीख को मैं शूट कर रहा हूँ, लेकिन ये रिलीज होगा 28 को। मैं भी तब तक भी आप लोग को कुछ प्राइस सेगमेंट के थोड़ा सा चेंजेस देखने के लिए मिल सकता है, but on the long term view अगर आप लोग का जो भी यहाँ पे सिचुएशन है यहाँ पे सेम ही रहेगा, चार्ट कभी भी चेंज नहीं हो सकता, करेक्ट। उसके बाद मैं यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे रिवर्स ट्रायंगल बनाने के लिए कोशिश किया था। मैं इसी टाइम पे लगभग यहाँ पे मैं पिक किया हुआ था, फिर यहाँ पे छोड़ दिया because of क्योंकि इसमें मेरे को थोड़ा सा सस्टेनेबिलिटी ग्रोथ नहीं लगा। फिर यहाँ पे जो रिवर्स ट्रायंगल बनाने वाला था ट्वेंटी टू हंड्रेड में, जो कि हम लोग का एक आ, हम लोग का प्रैक्टिस के हिसाब से एक मल्टीबैगर पैटर्न होता है, जो कि डिस्ट्रॉय हो चुका है। तो अभी के लिए कोई भी लॉन्ग टर्म व्यू यहाँ पे हम लोग दे नहीं सकते because of this destroyed pattern, correct. तो यहाँ पे हम लोग का कोई कंक्लूजन नहीं निकल रहा है। सीधा आ जाते हैं हम लोग आप लोग का यहाँ पे कैंडल स्टिक पे, जो कि सबसे ज़्यादा रिलायबल पैटर्न होता है। यहाँ पे कुछ देखने के लिए है नहीं, आप लोग को पता चल ही गया होगा कि यहाँ पे जो गैप अप ओपनिंग हुआ था, ठीक है, ये मैं बता रहा हूँ उन्नीस तारीख, और या ये मैं ये मैं बता रहा हूँ बाईस तारीख को, ठीक है ना। बाईस जून में अगर बात करोगे तो बाईस जून में जो गैप अप ओपनिंग हुआ था उसको कंप्लीट करते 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 लगभग एक महीना यहाँ पे बिता दिया है, ठीक है ना, एक महीना से ज़्यादा बिता दिया है। तो यहाँ पे आप लोग को देख, देखने के लिए मिल जाएगा कि ये कितना खतरनाक चार्ट पैटर्न है, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे यहाँ यहाँ पे कोई टेक्निकल एनालिसिस काम नहीं करेगा, जब तक ये न्यूज में रहेगा तब तक कोई भी टेक्निकल एनालिसिस काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे मैं अगर ड्रॉ करता हूँ लास्ट वन ईयर से, तो आप लोग को दिखेगा अगर नॉर्मली अगर न्यूज़ नहीं आता है तो उसका कंडीशन क्या है। तो यहाँ पे मैं ड्रॉ करके कर दिया मैं एक्सटेंड, और एक्सटेंड एक्सटेंशन के बाद यहाँ पे आप लोग को दिख जाएगा कि ये वाला लेवल को एक बार तोड़ने के लिए कोशिश बहुत बार किया हुआ है, बट इसको तोड़ के ऊपर भी गया भी था, लेकिन ये सस्टेन नहीं हुआ है। तो ये और एक बार 364 का लेवल और एक बार टच करने के लिए कोशिश कर सकता है, और इसके अंदर 364 और थ्री फोर ट्वेंटी के बीच में ये बाउंस करता हुआ bounce range range bound stock के जैसा काम कर सकता है अभी का सिचुएशन में, because यहाँ पे जो भी ग्रीन कैंडल बन रहा है उसके साथ वॉल्यूम सपोर्ट में नहीं है, और gap up opening gap down opening जब भी चलता है यहाँ पे आपका सस्टेनेबली इन्वेस्टमेंट में ग्रोथ नहीं मिलेगा। हाँ, आप लोग इंट्राडे कर रहे हो ज़्यादा से ज़्यादा रिस्क लेके, वो अलग बात है, but in the case of the investment आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा रिटर्न नहीं मिलने वाला है, करेक्ट। तो यहाँ पे जब भी न्यूज़ आता है तो उसमें निकल जाना चाहिए। जैसे कि आप लोग को पता है एक रूल है इन्वेस्टर्स का कि buy on humour rumour and sell on news, ये वाला बात यहीं पे ग्लेनमार्क में बहुत अच्छे से अप्लाई होता है, करेक्ट। तो हम लोग सीधा आ जाते हैं डाइवर्जेंस में, डाइवर्जेंस देखते हैं बना है कि नहीं। तो यहाँ पे जैसे कि मेरे को तो दिख रहा है कि कोई भी डाइवर्जेंस नहीं बना है एज ऑफ now. तो अगर आप लोग को दिख रहा है तो एक बार कमेंट सेक्शन में बताइएगा कहाँ पे डाइवर्जेंस दिख रहा है। और ऑलरेडी क्योरा में भी हम लोग का स्पेस शुरू हो गया, वहाँ पे आप लोग कोई भी क्वेश्चंस पूछ सकते हो, वो सेम है Market Delight अंडरस्कोर इन्वेस्टर। तो वहाँ पे कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो वहाँ पे आप लोग पूछ सकते हो, सो that वहाँ पे ग्राफिकल व्यू में आप लोग को मैं जवाब दे सकता हूँ, ठीक है ना। तो ये वाला चीज़ है, ये वाला यहाँ पे कोई डाइवर्जेंस में हम लोग कोई कंक्लूजन नहीं निकाल सकते। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं निफ्टी के साथ कोरिलेशन। निफ्टी के साथ जो कोरिलेशन है वो बहुत अच्छा है, आप लोग बोल सकते हो जीरो पॉइंट फाइव के ऊपर है, और निफ्टी के ऊपर जो भी व्यू रहेगा उसके हिसाब से आप, आपका व्यू होना चाहिए, राइट। तो मैं इसको समराइज कर दूँ एक बार।
तो ग्लेनमार्क फार्मा का फंडामेंटल आप लोग जैसे देखें कि डेट का अमाउंट बहुत ज़्यादा है, जो कि एक माइनस पॉइंट है, और प्रमोटर होल्डिंग अगर देखा जाए वो भी फिफ्टी परसेंट से नीचे है, वो भी माइनस में है। और प्रॉफिट लॉस में उसका प्रॉफिट भी उसका कंसिस्टेंटली प्रॉफिट नहीं किया हुआ है, बट खाली आपका अगर देखोगे तो इसका आर ओ आर ओ सी थोड़ा सा ठीक ठाक है और कैश फ्लो भी ठीक ठाक है, ठीक है ना। तो इसके हिसाब से आपका जो भी इन्वेस्टमेंट रहेगा थोड़ा सा रिस्क के साथ रहेगा। और यहाँ पे आप लोग बात करोगे अभी इसका जो भी फाइव एट थर्टीन का, तो तीनों तीनों टाइम फ्रेम में हम लोग को नेगेटिव दिख रहा है। खाली वन डे में हम लोग को कंसोलिडेशन दिख रहा है, जो कि कंसोलिडेशन के बाद यहाँ पे हम लोग को एक नेगेटिव ट्रेंड में आने के लिए प्रतीत हो रहा है, राइट। तो वहाँ सीधा चलते हैं हम लोग इसमें, जो कि हम लोग का मल्टीबैगर पैटर्न है। मल्टीबैगर पैटर्न में हम लोग को कोई भी कंक्लूजन नहीं मिला है। और ये सबसे आज का जो भी टेक्निकल एनालिसिस था सबसे ये हिट लिस्ट में था, जो कि कैंडलस्टिक पैटर्न हमेशा जैसा रहता है। और यहाँ पे हम लोग को रेंज मिल गया कि 420 और फोर थ्री सिक्सटी फोर, तो 364 का लेवल एक बार यहाँ पे टच करने के लिए आप लोग को देख सकता है, करेक्ट। और उसका बाद यहाँ पे ये हो गया डाइवर्जेंस। डाइवर्जेंस में कोई चीज़ हम लोग को कंक्लूजन नहीं मिला है। और निफ्टी के साथ कोरिलेशन अच्छा है, तो निफ्टी के साथ आपका उसमें दिमाग में रहना चाहिए कि निफ्टी का जो भी मूवमेंट होगा ग्लेनमार्क का उसी हिसाब से मूवमेंट रहना चाहिए। तो इसका अगर मैं वैल्यूएशन की बात करूं तो ये ऑफकोर्स ओवर ओवर वैल्यूड है। और इसका जो भी अगर डीसीएफ मेथड में निकालना चाहोगे तो डीसीएफ मेथड का कैसे आप लोग निकालना चाहो, कैसे निकालते हैं, ऑलरेडी मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूं। तो उसके हिसाब से अगर देखोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर यहाँ पे तीन कैश फ्लो के हिसाब से अगर आप लोग कैलकुलेट करोगे तो लगभग इसका जो प्राइस आ रहा है वो 300 के नीचे ही आ रहा है, ठीक है ना, 295 के आसपास का आ रहा है। तो ये हो गया आप लोग का वैल्यूएशन ऑफ द, मतलब proper valuation of the stock. उसके बाद आप लोग का क्या करना है, आप लोग को आप लोग का मर्जी के हिसाब से, आप लोग का डिसीजन के हिसाब से वो आप लोग का इन्वेस्टमेंट का डिसीजन होना चाहिए। तो आज के लिए वीडियो इतना ही। अगर अच्छा लगा तो एक बार लाइक कर दीजिए, कोई भी डाउट है एक बार कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, सो that आपका जो भी डाउट है मैं क्लियर कर सकूँ। तो आज के लिए वीडियो इतना ही। आपका अपना, अपना फैमिली का और अपना पोर्टफोलियो का सबका ख्याल रखिए और अगले वीडियो के लिए मेरे को इजाज़त दीजिए। Thank you, thank you so much.